हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to Organise Knowledge channel. और जब से आईसीएसई का रिज़ल्ट आया है उसके बाद तो सभी बच्चों की जो बेचैनी है अपने रिज़ल्ट के लिए CBSE बोर्ड के जो बच्चे हैं और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि हमारा रिज़ल्ट वो कैसा आएगा, कितना परसेंटेज आएगा, हमारे मार्क्स कितने आएंगे, क्या रहेगा, ये सारे क्वेश्चंस जो है और भी ज़्यादा जो है अब बच्चों के दिमाग में आने लगे हैं। सो, उसी के चलते हम यहाँ पे आपके लिए एक छोटा सा अपडेट लेकर आए हैं कि आपका रिजल्ट कब आ सकता है और जो weightage का क्राइटेरिया है वो क्या रह सकता है। सो, वो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। तो बच्चों आईसीएसई का जो रिज़ल्ट है वो आप बच्चों को पता है कि जो मेन बोर्ड है उनमें आता है और लगभग लगभग CBSE और ये जो आईसीएसई बोर्ड है इनमें जो है थोड़ा कंपटीशन भी रहता है। सो, जो रिज़ल्ट आया है, जो आईसीएसई जो का जो टेंथ का रिज़ल्ट आया है, अगर हम उसकी कट ऑफ देखें तो वो रहा है 99.97। यानी बच्चों आप यहाँ से देख सकते हो कि जो रिज़ल्ट है वो इस तरह का है कि हम कह सकते हैं कि लगभग सारे ही बच्चे जो है वो पास हो गए हैं। 99.97 का मतलब है कि केवल वही बच्चे फेल हुए हैं जो जिन्होंने या तो एग्ज़ाम नहीं दिया, ठीक है, या तो उन्होंने एग्ज़ाम बिल्कुल नहीं दिया है, वही बच्चे यहाँ पे केवल फेल हुए हैं। सो, यानी कहने का मतलब है कि यहाँ पे ओवरऑल जो भी बच्चे एग्ज़ाम में बैठे उन सभी बच्चों का रिज़ल्ट वो यहाँ पर पास जो है उनको किया गया है, यानी उनका रिज़ल्ट अच्छा रहा है। अब यहाँ पे देखते हैं कि जो ये बोर्ड था उसमें जो क्राइटेरिया है weightage का, मार्क्स का क्राइटेरिया, वो क्या लिया गया है। और जो जो आईसीएसई का रिज़ल्ट आया है उसमें जो स्टूडेंट्स हैं उनमें गर्ल्स ने ज़्यादा बेटर परफॉर्म किया है then boys, ठीक है, और बहुत अच्छा रिज़ल्ट जो है वो दिया गया है। जैसे कि आपको पता है संडे इवनिंग को पाँच बजे जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर किया गया था। एंड ये देखिए C I S C E clarified that it would give equal weightage to semester one and semester two exam to arrive at the final score. यानी फाइनल जो है स्कोर बनाने के लिए जो बोर्ड है सी I S C उसने इक्वल weightage सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू को दिया है। यानी इक्वल weightage देने के बाद भी जो रिजल्ट है वो 99.97 जो है वो हमें देखने को मिला है। यानी कहने का मतलब है कि आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी बच्चों ज़रूरत नहीं है। अगर CBSE, पहली बात तो CBSE जो है इस तरह की कोई चीज़ें डिक्लेयर करने वाला नहीं है कि best of either term रहेगा या जो है जो सेमेस्टर वन है सेमेस्टर टू है उसको इक्वल weightage दी जाएगी। वैसे तो चांसेस जो है वो इक्वल weightage की ही ज़्यादा हैं, ठीक है, लेकिन अगर कुछ ऐसा आएगा तो वो भी बाद में ही इसी तरह से बताया जा सकता है, जैसे कि बोर्ड ने बाद में ये चीज़ जो है डिक्लेयर की है, क्लैरिफाई की है।
The CISCE clarified that it would give equal weightage to semester 1 and semester 2 exam to arrive at final score. तो इसी के चलते जो है हम कह सकते हैं कि चाहे CBSE जो बेस्ट ऑफ या तो बेस्ट ऑफ इधर टर्म्स करे या हंड्रेड हंड्रेड परसेंट जो है दोनों को वेटेज जो है वो दी जाए, इक्वल वेटेज दी जाए सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू को, तो भी जो रिज़ल्ट है आपका बच्चों वो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट रहने वाला है। तो आपकी टेंशन जो है वो बिल्कुल भी इस बारे में नहीं होनी चाहिए कि हमारा रिज़ल्ट कैसा आएगा। और जो रिज़ल्ट है आपका वो आपका डिक्लेयर होने के चांसेस हैं लास्ट वीक ऑफ जुलाई। ये काफ़ी पहले से न्यूज़ आ रही है कि जो रिज़ल्ट है वो लास्ट वीक ऑफ जुलाई जो है उस समय डिक्लेयर किया जाएगा। इस बारे में बहुत पहले एजुकेशन मिनिस्टर जो हैं धर्मेंद्र प्रधान, उनके द्वारा भी जो है ये कहा गया था, the union minister of education, जिन्होंने ये ये बयान दिया था जुलाई 15 को कि जो एग्ज़ाम है वो टिल 15 जून तक हुए हैं एंड जो चेकिंग प्रोसेस है वो लगभग 45 डेज़ लेता है। और उसको देखते हुए CBSE का कोई जो CBSE जो रिज़ल्ट डिक्लेयर कर रहा है उसमें कोई भी देरी नहीं है, ठीक है। तो उन्होंने ऐसा जो है पहले भी कहा था कि रिज़ल्ट लेट नहीं है, जो भी हमारा शेड्यूल होता है, जो भी चेकिंग का प्रोसेस होता है, उसी को देखते हुए जो रिज़ल्ट है वो लास्ट वीक ऑफ जुलाई में डिक्लेयर किया जाएगा कि जो रिज़ल्ट आएगा वो बिल्कुल ऑन टाइम होगा। तो ऐसा जो है उन्होंने कहा था। सो ये थी आपके लिए आज की अपडेट। तो अभी आपको और थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा रिज़ल्ट के लिए, और जैसे ही इसके बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो आपको ज़रूर उसके लिए अपडेट करा दिया जाएगा। सो, तो टेंशन बच्चों बिल्कुल नहीं लेनी है। रिज़ल्ट आपका बोर्ड को देखते हुए बहुत अच्छा आने वाला है, क्योंकि CBSE भी नहीं चाहता कि उसकी रेपुटेशन जो है इस तरह से ख़राब हो, क्योंकि कोविड टाइम में बहुत प्रॉब्लम्स रही हैं बच्चों को ऑनलाइन स्टडीज़ को लेकर, और इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करने को देखी गई हैं। इसीलिए कहीं ना कहीं CBSE इस बात को समझते हुए रिज़ल्ट डिक्लेयर करने वाला है, जिसकी वजह से रिज़ल्ट आपका भी बहुत अच्छा आने वाला है। सो, ये थी अपडेट। आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी इसी तरह की और अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए। So thanks for watching.